नवस्कार दोस्तों आज बात करेंगे उस मुद्दों पर जिस पर हमारे प्रधान मंत्री मौन राते हैं जबकि ये ऐसा मुद्दा है जिस पर खुद प्रधान मंत्री को आगे आ करके और इस पर जवाब देहितने करने चाहिए क्योंकि प्रधान मंत्री का ये बयान है और ये जिम्यदारी बनती है कि लोकसभा में चाहे वो किसी भी दल का सांसद हो किसी एक दूसरे के उपर ऐसी टिपड़ी न करें जिससे हमारे लोकसभा संसद भौन वो अपमानित हो लेकिन पिछले 4-5 दिनों से मैं देख रहा हूं कि बीजेपी का जो सांसद है रमेश बिधूरी जो कि दिल्ली से सांसद है वो दानिसरली को किस प्रकार से लोकसभा में अपमानित करता है उनको गाली देता है गाली गलोज करता है उसपे कारवाई ना करके अब बीजेपी का टूल कीट एट्टिव हो गया है और कुछ बीजेपी के सांसद जो उल्टा ही दोस दानिसरली पर मरना शुरू कर दिये हैं आप सबको पता होगा कि बीजेपी से ही सांसद है जारखंड के निसिकांत दूबे उन्होंने एक लेटर लिखा है बकारदा लोकसभाद धर्च को और उसमें वो बताने कि ये कोसिस किये हैं कि जो रमेश बिदूरी ने जो गाली गलोज किया है दानिस अली को इसमें रमेश बिदूरी जब लोकसभा में बोल रहे थे चंद्रयान 3 के सफलता को लेकर उसी बीच में टोपा कि प्रिक करते हुए प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी को दानिस अली ने नीच बोला था नीच सब्द का प्रियोग किया था प्रधान मंतरी मोदी के लिए और इसी बा रमेश बिदूरी का बचाव किया है और दोस पूरी तरीके से दानिस अली पर मर दिया है कि दानिस अली नहीं पहले उकसाया था उसके बाद ये जो पूरी घटना घटी है इसके जिमिदार यानि दानिस अली है और आप सब लोगों ने वीडियो में देखा भी होगा कि कि रमेश बिदूरी के पीछे बैट करके बीजेपी के दो वरिष्ट सांसर रवी संकर प्रसाद और डाक्टर हर्सवर्धन किस प्रकार से हस रहे थे ये कही न कही इस पूरी घटना से पूरा देश सर्मिंदा है और बीजेपी की जो मानसित्ता है मुस्लिमों को ले करके ओ कही न कही उजागर हो गई है आप सबको पता होगा कि छोटी छोटी बात को ले करके हमारे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोगी ट्यूट करते हैं यहाँ तक के रैडियों में जाकर उस पीसर पर चर्चा करते हैं लेकिन इतनी बड़ी घटना घट जाने के बाद भी अभी तक ना ही प्रधान मंत्री की ओर से कोई बयान आया है और ना ही अभी तक गिरी मंत्री के ओर से इस पर कोई बयान आया है बलकि पूरी बीजेपी टीम, पूरी बीजेपी पार्टी उस गालीबाज अपने सांसत को बचाने के लिए मैदान में उदर गई है और अभी तक कोई भी कारवाई उस गालीबाज सांसत पर नहीं हुआ है अब इस बीच में एक कहानी में आग सबको बता था हूँ संद 2006 की लोग सभा में असुदिन OIC जो हैदराबाज से सांसत है उस समय भी वो सांसत से हैदराबाज से ही और सिवान से सांसत से डाक्टर साब उदीन ये दोनों लोग सभा में मौजूग थे असुदिन OIC ने ततकालिन उस समय के मुख्य मंतरी गुजरात के नरेंद्र मोधी के उपर कुछ अपमान जनक सब्तों का परो किया था जिसको ले पैटे बीजेपी के पूरी जो एकी सांसत की टीम खड़े हो गई और वेल में आने की कोशिस की और यहां तक कि अपने कुर्टा की पह मोड़ते हुए वो लोग असुदिन OAC की तरफ बढ़ते हैं और माफी मागने की मांग करते हैं यह देखते हैं वे डाक्टर साबुद्दिन को जब लगता है कि यह पूरी टीम भास्पा की असुदिन OAC के पास आ रही है और हथा बाही करने पर पूरी तरीके से उतारू है तब डाक्टर साबुद्दिन अपनी चेयर से उठते हैं और आगे की तरफ बढ़ते हैं और सुदिन OAC के पीछे जाकर के खड़ा हो जाते हैं और जैसे यह साबुद्दिन जाकर और सुदिन OAC के पीछे खड़े होते हैं पूरी टीम जो की भाद्पा के जो सांसते थे वह अई पर ख़ड़े हो जाते हैं ना सिर्फ खड़े होते हैं बर कि जा करके अपने अपने चेयर पर बैड़ जाते हैं तो जो यह घटना घटी है इसमें भी लोग डाक्टर साब उद्दीन की चर्चा कर रहे हैं यदि डाक्टर साभुत दिन यदि लोगसभा में उस समय मौजूद होते तो सायत यह घटना ही नहीं घटती। कुछ लोगों का तो यहां तक भी कहना है कि दानिस अलिक के जगा यदि डाक्टर साभुत दिन लोगसभा में होते और उनसे रमेश बुधुरी का जो बाली गलोच हुआ है अगर हो जाता तो जो रमेश बुधुरी बोलते हैं कि चलके तुमको बाहर देख लेंगे लोगों क कहाना तो यह है कि बाहर आने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती लोगसभा में ही इस मामले का रफा दफा हो जाता साभुत दीन के द्वारा यह कर दिया जाता तो यह पूरी घटना कराम को ले करके कहीं न कहीं डाक्टर साभुत दीन भी ट्रेंड में हैं लोग इनको भी कहीं अपने आपको सुरचित महसूस करते थे और अब का जो दोर है और जो भारती जनता पार्टी की मान सिकता है उसको देखते हुए यह आप अंदाजा लगा सकते हैं कि जब एक चुना हुआ जन प्रतिनी धी लोग सभा में उसको भारती जनता पार्टी की इस प्रकार से बैज़त करती है उसके गाली पास अंसर गाली बकते है तो आम मुसल्मानों का क्या हाल होगा देश में आप इसी बात से अंदाजा लगा सकते हैं और हमारे प्रधान मंतरी जो पूर्व के प्रधान मंतरी थे डाक्टर मन महान सिम उनको मौनी बाबा अमौन प्रधान मंतरी का संग्या देते हैं लेकिन जब ऐसा मुद्धा आता है जहां मरीपूर का घटना हो जहां पर औरतों को जो एकी नंगा परेट करा गया मरीपूर में रेसलर अपना जो दिल्ली में दो महिना तक बैठी थी अपनी मांग को ले करके जो आरोप लगाए थी बीजेवी का एक सां करता है उस मामरे पर या तमाम एसी गंभीर विशय जिस पर प्रधान मंतरी को खुद आगे आकर बोलना चाहिए उस पर मौन साथ लेते हैं और जो छोटी मोटी बात होती है विपक्ष का वह आकर करते हैं रेलियों में आकर उसे बारे में चर्चा करते हैं लेकिन जो मुख भी से होता है उस पर प्रधान मंतरी चुप्टी साथ लेते हैं तो ये आप सब लोग भी देख रहे हैं आप सब लोग भी निड़े कीजिए कि क्या प्रधान मंतरी कीजिए जो चुप्टी है ये सही है या गलत है क्या प्रधान मंतरी को इस गाली बाज अपने सांसत के वारे में जवाब आता है तो लोग सबाई स्पीकर के दोर आ उस गाली बास सांसत के उपर कारवाई होती है यह सब देखने वाली बात है तो दोस्तों इसे ही वीडियों के लिए हमारे चैनल पर बने रहें चैनल पर अगर नए है तो सब्सक्राइब कर लें वीडियो अच्छ लगी तो लाइक कर दें जाहिए वन्दे मात रहा है